नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपना चैनल raj_teach में। दोस्तों आज हम बात करेंगे भूमि राजस्व विभाग के बारे में, अमीन पद बहाली के बारे में। तो दोस्तों बिहार में किसी प्रकार का भी बहाली निकलता है, ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, सबकी जानकारी जो है इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा, तो इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो बात करने वाले हैं इसमें कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में होगी 2700 पदों पर नियुक्ति। तो जो ये न्यूज़ है पहले से ही न्यूज़ में था, तो बहाली आने वाली थी, लेकिन उस समय कहा गया था कि जो है आप लोग को 2400 पदों पर बहाली देखने को मिलेगा। लेकिन राज्य ब्यूरो पटना से यह न्यूज़ निकल कर आया है कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में 2700 पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है, रिक्तियां मांग ली गई है, आरक्षण के रूपरेखा तय हो गई है, मतलब सारा चीज़ हो गया है। संभव है कि इसी सप्ताह में जो है प्रक्रिया को शुरू कर दी जाएगी। विशेष भूमि सर्वेक्षण के लिए सभी नियुक्तियां संविदा आधारित होगी। जो इस बार ये बहाली होने वाली है संविदा आधारित होने वाली है। भूमि सर्वेक्षण के पूरा होने के साथ ये पद भी समाप्त हो जाएंगे। इसकी घोषणा जो है पहले ही तय हो गई थी। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने इसके चालू वित्त वर्ष के बजट में धन का भी प्राविधान किया गया है। विभागीय सूत्रों के मुताबिक अमीन कानूनगो एवं सहायक सहायक बंदोबस्त पदाधिकारियों के 2700 से अधिक पदों का सृजन हो चुका है। इसकी आवश्यकता इसलिए पड़ रही है क्योंकि पहले नियुक्ति हुए कर्मी दूसरे सेवा में चयन चयन के बाद नौकरी छोड़कर चले गए हैं। यानी कि जो अमीन के पद पर पहले बहाली हुई थी, पहले बहाली हुई थी वो जो है क्या दूसरे में सिलेक्शन होने के वजह से अमीन के पद छोड़कर चले गए हैं। इसके अलावा 200 से अधिक कर्मी नियुक्ति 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 के समय फर्जी सर्टिफिकेट के साथ जो पकड़ाने के कारण उन्हें हटा दिया गया। सूत्रों ने बताया कि पहले के 20 के अलावा नए 18 जिले में भूमि सर्वेक्षण शुरू हो गया है। इसलिए प्रयास यह होगा कि नियुक्ति प्रक्रिया जो है अधिकतम तीन महीने के भीतर पूरी कर ली जाए। इन पदों पर नियुक्ति में आम स्नातक के साथ साथ इंजीनियरिंग डिग्री धारकों को भी अवसर मिलेगा। तो इसमें जो है स्नातक के साथ साथ यानी कि स्नातक वाले को जो है इसमें जो है आप लोग को मौका मिलने वाले हैं। और ये जो बहाली प्रक्रिया है 2700 अमीन का, वो आप लोग को तीन मंथ के भीतर जो है पूरी कर ली जाएगी। यानी कि तीन मंथ के अंदर ही आप लोग को ज्वाइनिंग करा दी जाएगी। और ये बहाली प्रक्रिया जो है संविदा आधारित होने वाली है, परमानेंट नहीं होने वाली है। इससे पहले जो भी नियुक्ति प्रक्रिया अमीन की हुई थी वो परमानेंट हुई थी, लेकिन इस बार से जो है 2700 पदों पर जो नियुक्ति होने जा रही है बिहार सरकार और राजस्व भूमि राजस्व सुधार विभाग के द्वारा। तो ये जो बहाली है आप लोग को संविदा आधारित होगी। तो नोटिफिकेशन जब भी आता है तो हम तुरंत आपको वीडियो बनाकर इन्फॉर्म कर देंगे और क्या-क्या आवश्यकता होगी उसमें सारी चीज़ का जानकारी वीडियो के माध्यम से देंगे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।